दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Lucknow Super Giants versus Chennai Super Kings के बीच में जो इस आईपीएल का चौंतीसवां मुकाबला आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन परसेंट तो आज के मैच में काफी ज्यादा कम है, लेकिन अगर आप उनका सामने वाली टीम के सामने रिकॉर्ड देखोगे वो इतना अच्छा है कि अगर आप उन खिलाड़ियों को अपनी ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करोगे ना तो आप लोगों की जो रैंक है वो ग्रैंड लीग में काफी अच्छी आ सकती है। आप लोगों को बता दूं, शार्दुल ठाकुर आज के मैच में एक गेम चेंजर पिक रहेंगे। शार्दुल ठाकुर को अपनी ग्रैंड लीग की टीम में जरूर ट्राई करिएगा, क्योंकि शार्दुल ठाकुर का रिकॉर्ड आप इस मैदान पे देख ले या फिर लखनऊ के सामने देख ले, बहुत अच्छा है। तो शार्दुल ठाकुर एक गेम चेंजर पिक रहेंगे, ये चीज मैं आपको सबसे पहले बता के चल रहा हूं। ये तो बस आप मान के चलो एक ही खिलाड़ी है, शार्दुल ठाकुर के अलावा भी दो तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको लिया तो आज के मैच में किसी ने नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड देखना इतना शानदार है कि आप बस उनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर लो, आप लोगों की रैंक अच्छी आनी पक्की है, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो अगर आज के मैच में आप लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग जरूर वॉच करिएगा। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे Fantasy Army चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलने चाहिए, तो बेल आइकन आप लोग यहाँ पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे। एक तो ये तरीका हो गया टेलीग्राम से ज्वाइन करने का। एक दूसरा तरीका आपको बताता हूं, इस चैनल के Fantasy Army चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ये अबाउट का बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके ना आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन लिंक का लिंक है, इस पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। जो तरीका मैंने आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का बताया है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। एक तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, जाके जुड़ जाइए। क्योंकि टॉस के बाद की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, चाहे वो प्लेइंग इलेवन हो, चाहे वो मेरे ऑडियो नोट्स हो, या फिर मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम हो, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यहां पर पसंद आती है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। पांच हजार लाइक का बहुत छोटा सा टारगेट आप लोगों के सामने रख रहा हूं। I hope कि आप पांच हजार लाइक कंप्लीट करवाएंगे, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहां से स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा।
सबसे पहले मैं आप लोगों को ना यहां पर पिच रिपोर्ट समझा देता हूं ताकि आज के मैच में जो मैंने ग्रैंड लीग की टीम्स बनाई है ना वो किस लिए बनाई है और क्यों बनाई है, ये चीज आपको समझ में आ जाए। तो मैच खेला जाएगा भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ में, यानी कि लखनऊ सुपर जायंट्स के होम ग्राउंड में आपको यह मैच जो है खेला जाता हुआ दिखेगा। बात करते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि एकाना स्टेडियम लखनऊ की हमें पिच जो है कैसी देखने को मिलेगी। देखो एकाना स्टेडियम पे ना इस सीजन आईपीएल के टोटल तीन मुकाबले खेले गए हैं और तीन मुकाबलों के अंदर ना हमें जो पिच है ना वो यहां पर अलग-अलग तरीके की देखने को मिली है। देखो एकाना स्टेडियम पे जो पहला मैच हुआ था उस मैच के अंदर जो पिच थी ना वो बल्लेबाजों के लिए काफी ज्यादा अच्छी थी, ठीक है। जो पहला मैच हुआ था उस पिच पे ना बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा मदद थी, तेज गेंदबाजों को एक्स्ट्रा बाउंस वहां पे मिल रहा था। लेकिन जब यहां पर एकाना स्टेडियम पे दूसरा मैच होता है तो उस मैच में जो पिच यूज करी जाती है ना वो होती है टू पेस विकेट। उस मैच में टू पेस विकेट का यूज किया जाता है, जहां पर आप ये मान सकते हो कि बल्लेबाजी करना उतना नहीं था, तेज गेंदबाजों को एक्स्ट्रा बाउंस भी मिल रहा था, थोड़ा बहुत मूवमेंट भी मिल रहा था और स्पिनर को टर्न भी मिल रहा था, जो दूसरा मैच था। तीसरे मैच के अंदर भी हमें जो है यहां पर टू पेस विकेट ही देखने को मिली थी, हालांकि वो बहुत ज्यादा टू पेस विकेट नहीं थी, उस पे बैटिंग इजी थी, लेकिन शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट था। जो तीसरा मैच था ना उसमें आप ये लगा सकते हो कि अर्ली वहां पर तेज गेंदबाजों को मूवमेंट था, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था कि वहां पर जब पावर प्ले के फेज खत्म हो गए थे तो बैटिंग करना इजी हो गया था। तो तीनों मैच में हमें अलग-अलग तरीके की पिच देखने को मिली है। लेकिन आप एक चीज का ध्यान रखना, एकाना स्टेडियम पे ना आपको हाई स्कोरिंग मैचेस देखने को नहीं मिलेंगे, यहां पर आपको 200 वाली पिचेस देखने को नहीं मिलती। हाँ बिल्कुल, अगर पाटा ट्रैक ये लोग बना देते हैं तो मे बी 200 बनता हुआ दिख सकता है, लेकिन जो तीन मैचेस अभी तक एकाना स्टेडियम पे खेले गए हैं ना, तीनों मैचेस के अंदर मैंने क्या देखा है कि 200 वाली पिचेस यहां पर नहीं है। तो आप ये मान सकते हो कि यहां पर ना जो पिच होगी वो बल्लेबाजों के लिए ठीक ठाक रहेगी, तेज गेंदबाजों को यहां पर एक्स्ट्रा बाउंस मिलेगा और अगर ग्रास छोड़ देते हैं तो थोड़ा बहुत मूवमेंट मिलेगा। स्पिनर को देखो टर्न जो है एकाना स्टेडियम पे मिलता है, वो पहले भी मिलता था आज भी मिलेगा, क्योंकि यहां पर जो पिच होती है ना वो थोड़ी सी ड्रायर साइड पे होती है, जिसकी वजह से स्पिनर को टर्न मिलता है। यानी कि आप एक बैलेंस्ड सरफेस मान सकते हो कि तीनों ही डिपार्टमेंट के लिए कुछ ना कुछ मदद रहेगी, ये चीज ध्यान रखना। लेकिन बल्लेबाज थोड़े ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि रिसेंट टाइम में ना एकाना स्टेडियम पे बैटिंग फ्रेंडली पिच बनाई जा रही है, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। बात करें यहां पर लखनऊ सुपर जायंट्स की आज के मैच में प्लेइंग 11 क्या रहेगी और इनकी तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा। देखिए Quinton de Kock KL Rahul team के लिए आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन पे दीपक हुड्डा, फिर Ayush Badoni, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, Krunal Arshad Khan, Ravi Bishnoi, Mohsin Khan, Shamar Joseph, Yash Thakur. ये रहेगी लखनऊ सुपर जायंट्स की प्लेइंग 11, ये रहेगा लखनऊ सुपर जायंट्स का बैटिंग ऑर्डर। इनकी तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखो आपको बता दूं यश ठाकुर आज के मैच में चार ओवर आपको पूरे डालते हुए दिखेंगे। इसके अलावा रवि बिश्नोई भी आपको चार ओवर पूरे डालते हुए दिखेंगे। शमार जोसेफ से भी ये टीम जो है चार ओवर पूरे करवाएगी। मोहसिन खान जो है आपको तीन ओवर के आसपास डालते हुए दिखेंगे।
अरशद खान तीन ओवर के आसपास आपको डालते हुए दिखेंगे और कुणाल पांड्या आपको दो ओवर डालते हुए दिखेंगे। तो ये रहेगा टोटल इनका बीस ओवर का यहाँ पर पूरा हिसाब। अब देखो इनके पास एक और बॉलिंग में ऑप्शन है, वो है मार्कस स्टोइनिस। अगर टीम को जरूरत पड़ती है ना तो एक ओवर या ज्यादा से ज्यादा दो ओवर ना स्टोइनिस से करवा सकते हैं, लेकिन स्टोइनिस के बॉलिंग करने के चांसेस ना थोड़े से कम रहेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखो अगर यही प्लेइंग इलेवन रहती है लखनऊ की तो इस प्लेइंग इलेवन के अकॉर्डिंग यश ठाकुर आएंगे डेथ ओवर में बॉलिंग करने। दूसरी साइड से ये टीम डेथ ओवर में जो है यहां पर मोहसिन खान को लाएगी डेथ में बॉलिंग करने। लेकिन अगर शमार जोसेफ के ओवर्स जो है यहां पर अच्छे चले जाते हैं तो वो भी डेथ में आ सकते हैं, लेकिन 90% चांस है कि यश ठाकुर और मोहसिन खान ही आपको यहां पर लखनऊ के लिए डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब इन सभी प्लेयर्स के अगर आप लोगों को रिकॉर्ड देखने हैं तो आप स्मॉल लीग वाली वीडियो में चले जाइए, क्योंकि अगर मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड बताता ना तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी बन जाती, इसलिए सिर्फ मैंने आप लोगों को यहां पर प्लेइंग इलेवन बता दी है और कौन यहां पर कितने ओवर करेगा ये आपको यहां पर समझा दिया है। अब देखते हैं आज के मैच में हमारी चेन्नई की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी और चेन्नई की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा। देखो यहां पर आपको बता दूं ऋतुराज गायकवाड़, रचिन रविंद्रा करेंगे ओपनिंग, वन डाउन पे आएंगे अजिंक्य रहाणे, टू डाउन पे आएंगे शिवम दुबे, फिर Daryl Mitchell, M S Dhoni, Ravindra Jadeja, Sameer Rizvi, Shardul Thakur, Tushar Deshpande, Mustafizur Rahman, Matheesha Pathirana. ये रहेगी चेन्नई सुपर किंग्स की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा चेन्नई सुपर किंग्स का बैटिंग ऑर्डर। याद रखिएगा पिछले मैच में अजिंक्य रहाणे को ओपन जरूर करवाया था, लेकिन 90% मैचेस में ना वो वन डाउन पे खेलेंगे और गायकवाड़ और यहां पर रविंद्रा जो है आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखो यहां पर जो चेन्नई की टीम है ना वो पांच बॉलर के साथ खेल रही है, तो चार चार ओवर यहां पर ऐसे रहेंगे। जडेजा चार ओवर पूरे करेंगे, शार्दुल ठाकुर चार ओवर पूरे करेंगे, देशपांडे चार ओवर पूरे करेंगे, मुस्तफिजुर रहमान चार ओवर पूरे करेंगे और मथीशा पथिराना चार ओवर आपको पूरे करते हुए दिखेंगे। अगर इनको जरूरत पड़ती है, जैसे मान लो यहां पर देशपांडे, शार्दुल ठाकुर कुछ ज्यादा ही महंगे साबित हो जाते हैं, तो एक ओवर ये टीम मिचल से भी करवा सकती है और रचिन रविंद्रा से भी करा सकती है, लेकिन इन दोनों के बॉलिंग करने के चांसेस ना आप ये मान के चलो कि दस परसेंट है, दस परसेंट से भी कम पांच ही परसेंट चांस है, क्योंकि इन दोनों से बॉलिंग तभी करवाई जाएगी जब बहुत ज्यादा यहां पर बॉलर्स की पिटाई हो जाएगी। अब यहां पर डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखो यही अगर प्लेइंग इलेवन रहती है तो मुस्तफिजुर रहमान आएंगे डेथ ओवर में बॉलिंग करने, दूसरे एंड से आपको मथीशा पथिराना डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब इन सभी प्लेयर्स के भी अगर आप लोगों को रिकॉर्ड देखने हैं तो आप स्मॉल लीग वाली वीडियो में चले जाइए, वहां पर इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैंने डिटेल में आपको समझा दिए हैं। दोस्तों अब बात करते हैं यहां पर मेन टॉपिक के बारे में कि आज के मैच में आप लोगों को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है उसके बारे में बताता हूं। देखिए मेरे हिसाब से ना आज के मैच में ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ना छह सबसे अच्छे ऑप्शन है, इनमें से आप जिसको भी कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहें यहां पर कर सकते हैं। सबसे पहला जो नाम रहेगा वो रहेगा ऋतुराज गायकवाड़ का। अगर आप ऋतुराज गायकवाड़ का रिकॉर्ड देखोगे तो यहां पर लखनऊ के आगे उनतीस का एवरेज है, इस सीजन 44 की एवरेज से रन बना रहे हैं। लास्ट दो मैचेस में यहां पर ऋतुराज गायकवाड़ ने 60 प्लस की नॉक भी खेली है, ये भी आपको पता है। फॉर्म ऋतुराज गायकवाड़ का अच्छा चल रहा है, स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं और लखनऊ के ऊपर अगर स्लो विकेट रहती है तब भी अच्छा कर जाएंगे, अगर बैटिंग विकेट रहती है तब भी अच्छा कर जाएंगे। इनको सिर्फ एक ही चीज से परेशानी होती है, जब शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को अच्छा खासा मूवमेंट मिलता है ना, तभी ऋतुराज गायकवाड़ फंसते हैं। तो अगर पिच रिपोर्ट में आता है शुरुआती ओवर्स में अगर मूवमेंट है तो आप यहाँ पे एक से दो टीम में इनको कप्तान करिए। अगर आता है शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों के लिए मूवमेंट नहीं है, थोड़ा बहुत स्पिनर के लिए टर्न है, तो आप ये एक चीज कर सकते हैं कि इनको तीन से चार टीम में फिर कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। दोनों ही सिचुएशन में ना यहां पर कैप्टन वाइस कैप्टन मैटर करेगा, ये चीज ध्यान रखना। लेकिन ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर करिएगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे अगले खिलाड़ी हैं शिवम दुबे, जो स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं। आपने देखा होगा जब भी इनके सामने स्पिन लगाई जाती है बहुत ही तगड़े यहां पर छक्के मारते हैं। अगर आप लखनऊ के आगे रिकॉर्ड देखोगे अड़तीस का एवरेज भी आपको लखनऊ के आगे देखने को मिलेगा। बहुत ही अच्छे बल्लेबाज है, इस सीजन फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, आपको हर मैच में रन बना के दे रहे हैं, तगड़े बल्लेबाज है। कम से कम तीन से चार टीम में आप शिवम दुबे को भी कैप्टन वाइस कैप्टन करके चलिएगा। उसके बाद भैया एक ऐसे खिलाड़ी जिनको कैप्टन वाइस कैप्टन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, वो है भैया सर जडेजा। आप कहोगे भाई सर जडेजा को कैप्टन वाइस कैप्टन क्यों करना है? पहले तो रिकॉर्ड देखो, तीन मुकाबले बीस रन एक विकेट, खराब रिकॉर्ड है। एक मुकाबला एकाना स्टेडियम पे खेले हैं, एक विकेट एवरेज रिकॉर्ड है। फिर भी मैं कैप्टन वाइस कैप्टन करने को बोल रहा हूं। रीजन उसके पीछे यह है कि देखो जो एकाना स्टेडियम की पिच होती है ना, ये ड्रायर साइड पे होती है। यहां की जो पिच है वो ड्रायर साइड पे होती है, तो स्पिनर को टर्न मिलता है। अब आप एक चीज देख के चलिए कि जो लखनऊ की टीम है ना, उसमें स्पिन खेलने वाले दो ही अच्छे खिलाड़ी है। एक तो यहां पर केएल राहुल, दूसरे यहां पर निकोलस पूरन, जो थोड़ा बहुत स्पिन को ठीक खेलते हैं। तो यहां पर उन दोनों के अलावा ना लखनऊ की टीम में कोई स्पिन खेलने वाला उतना अच्छा खिलाड़ी नहीं है। तो यहां पर आपके लिए रविंद्र जडेजा जो है एक बहुत अच्छे पिक बनते हैं, इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर कर सकते हैं। आज के मैच में कम से कम मेरी प्रिडिक्शन ऐसी है, तीन विकेट ये लेके जाएंगे, तीन विकेट लेके जाएंगे, क्योंकि एकाना स्टेडियम पे स्पिनर को टर्न मिलता है। तो जडेजा साहब को आप कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा, कम से कम पांच छह टीम में कर सकते हैं। मैं आपको दो तीन टीमें ऐसी दिखाऊंगा अभी जिसमें सर जडेजा को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे जो अगले खिलाड़ी हैं वो है यहाँ पर मथीशा पथिराना, लसित मलिंगा जैसा एक्शन है, यॉर्कर डालने के लिए जाने जाते हैं, 150 से ऊपर की इनके पास पेस है और तगड़े बॉलर है, एक से दो विकेट हर मैच में निकालते हैं। आप अगर देखोगे रिकॉर्ड, एक मुकाबला खेले हैं लखनऊ के आगे दो विकेट है, एक मुकाबला खेले हैं इस मैदान पे दो विकेट है। बहुत ही तगड़ा रिकॉर्ड है यहां पर इनका, मस्त है पिक रहेंगे। और साथ ही साथ कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा। कब कैप्टन वाइस कैप्टन करना है? जब यहां पर सीएसके की आज के मैच में पहले बॉलिंग आती है ना, आप कम से ना कम से कम पांच से छह टीम में ना आप यहां पर मथीशा पथिराना को कैप्टन वाइस कैप्टन करिए, क्योंकि यहां पर ना डेथ ओवर में अगर आप देखोगे जो लखनऊ के बल्लेबाज है ना वो सबसे ज्यादा विकेट गंवाते हैं। तो अगर पहले बॉलिंग आ रही है आप इनको पांच से छह टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उसके बाद यहां पे रहेंगे केएल राहुल जो स्पिन को अच्छा खेलते हैं। अगर आप देखोगे चेन्नई के आगे इकतालीस का इनका एवरेज है, इस मैदान पे अड़तीस का एवरेज है। स्पिन अच्छा खेलते हैं, एक साइड से एंकर करते हुए ना कभी भी आपको बड़ी पारी खेल के दे देंगे, तो कम से कम दो से तीन टीम में ना आप राहुल को भी कप्तान करिएगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, जब जब शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट होता है ना, राहुल साहब भी स्ट्रगल करते हैं। उसके बाद यहाँ पे निकोलस पूरन जो आप देखोगे चेन्नई के आगे बहुत अच्छा करते हैं, इस मैदान पे मात्र बाईस का एवरेज है, लेकिन फॉर्म यहां पर निकोलस पूरन का अच्छा चल रहा है। इस टाइम आई थिंक इकहत्तर की एवरेज से इस सीजन रन बना रहे हैं। अगर यहां पर जो है लखनऊ की पहले बैटिंग आती है, आप कम से कम दो से तीन टीम में ना इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, क्योंकि जो निकोलस पूरन है ना वो अब स्पिन को अच्छा खेलते हैं, प्लस बैटिंग विकेट पे भी अच्छा कर रहे हैं, और इनका जो रिसेंट फॉर्म है वो इतना अच्छा है कि हर मैच में आपको रन जो है ये बना के दे रहे हैं। तो कम से कम दो तीन टीमों में निकोलस पूरन को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बाकी फिर मैंने और भी ऑप्शन देखे कैप्टन वाइस कैप्टन के, लेकिन और ऑप्शन में मुझे कोई भी जो खिलाड़ी है ना वो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अच्छा नहीं लगा। तो यही छह खिलाड़ी हैं जिनको आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन करो। जो भी आज के मैच में ड्रीम टीम होगी ना, उस ड्रीम उस ड्रीम टीम के अंदर ना इन छह में से कोई एक जना आपको कैप्टनसी में दिखेगा। ये चीज ध्यान रखना, क्योंकि ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ये चीज ध्यान रखिएगा। उसके बाद बात करते हैं ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन रहेंगे। देखिए ग्रैंड लीग में अगर डिफरेंशियल खिलाड़ी की बात करूं तो सबसे पहला खिलाड़ी है भैया डैरिल मिचेल। एक ही मुकाबला इस मैदान पे खेले हैं, उसमें आठ ही रन है। लेकिन आपको एक चीज मैं बता, डैरिल मिचेल तगड़े बल्लेबाज हैं और यहां पर जो है थोड़ा बहुत स्पिनर के लिए टर्न भी रहता है, तो बीच में जो अजिंक्य रहाणे है ना वो यहां पर जो है एक तो स्पिन के आगे स्ट्रगल कर जाएंगे। दूसरी चीज क्या है कि जो रचिन रविंद्रा है ना वो स्लोअर शॉर्ट पिच गेंदबाजी के आगे ना जो ऑफ स्टंप पे होती है उसके आगे स्ट्रगल करते हैं। तो यहां पर जो है डैरिल मिचेल की बैटिंग जो है आज के मैच में जल्दी आ जाएगी और डैरिल मिचेल जो है आपको कम से ना कम से कम आज के मैच में चालीस पचास रन की नॉक खेल के दे सकते हैं। तो ये रहेंगे डिफरेंशियल खिलाड़ी। अगर आप चेन्नई के फेवर में आज के मैच में अपनी ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं ना, डैरिल मिचेल को जरूर ट्राई कर सकते हैं। दूसरा खिलाड़ी है भैया रवि बिश्नोई। जनरली आपको मैं बता चुका हूं कि एक से दो विकेट रवि बिश्नोई हर मैच में निकालते हैं और ये बात आपको पता भी है। अब देखिए यहां की जो पिच है ना वो ड्रायर साइड पे रहती है, तो स्पिनर को टर्न यहां पे मिलता है। और आप रिकॉर्ड देखोगे छह मुकाबले खेले हैं चेन्नई के आगे, छह विकेट है, दस मुकाबले इस मैदान पे खेले हैं, बारह विकेट है। रिकॉर्ड जो है यहां पर रवि बिश्नोई का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। पहले बॉलिंग हो सेकंड बॉलिंग हो, आप इनको टीम में जरूर ट्राई करिएगा। कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करना, लेकिन टीम में ट्राई करना है। अगर आप बीस टीम बना रहे हो ना, बीस में से चार टीमों के अंदर रवि बिश्नोई को जरूर ट्राई कर लें, क्योंकि विकेट टेकर बॉलर है, अच्छे लेग स्पिनर है। शार्दुल ठाकुर भैया इनका रिकॉर्ड तो मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि ये मेरे पहले डिफरेंशियल खिलाड़ी है। रिकॉर्ड देखोगे तीन मुकाबले खेले हैं लखनऊ के आगे, छह विकेट है।
एक मुकाबला इस मैदान पे खेले हैं, तैंतीस रन दो विकेट, लेकिन वो ओडीआई का मैच है। लेकिन आप एक चीज देखो, लखनऊ के आगे तीन मुकाबलों में छह विकेट, और ये जो है लखनऊ के आगे विकेट निकालते हैं। और ये रिकॉर्ड ऐसा है कि ये रिकॉर्ड कोई नहीं देखेगा। लोग ये देखेंगे कि भैया लास्ट दो मैचेस में शार्दुल भाई ने विकेट नहीं निकाली, छोड़ दो, तभी तो तीन परसेंट लोगों ने लिया है। लेकिन आज के मैच में काम आएंगे आपके लिए। अगर आप चेन्नई के फेवर में अपनी टीम बना रहे हैं ना, आप जरूर शार्दुल ठाकुर को ट्राई करिएगा, एक से दो विकेट आपको निकाल के जरूर देंगे। फिर उसके बाद यश ठाकुर उनतालीस परसेंट सिलेक्शन है, लोग स्मॉल लीग में भी ट्राई कर रहे हैं आज के मैच में, लेकिन ग्रैंड लीग की टीम में ना आप इनको कब ट्राई कर सकते हैं, जब आज के मैच में लखनऊ की पहले बॉलिंग आती है। जब जब लखनऊ की पहले बॉलिंग आती है तो यश ठाकुर को जरूर रखिए, क्योंकि पहले बॉलिंग के टाइम पे ना यश ठाकुर आपको विकेट निकाल के देते ही देते हैं। सेकंड बॉलिंग के टाइम पे आप बहुत बार देखेंगे कि यश ठाकुर ना बॉलिंग तो अच्छी करते हैं लेकिन विकेट ज्यादा नहीं मिलती। ये अच्छी लाइन लेंथ पे बॉलिंग करने के लिए जाने जाते हैं, अपनी पेस एंड बाउंस के लिए जाने जाते हैं, कटर्स का भी अच्छा खासा ये जो है यूज करते हैं और इनके पास जो है अच्छे वेरिएशन भी है। आप देखेंगे एक मुकाबला खेले हैं चेन्नई के आगे दो विकेट है, पांच मुकाबले इस मैदान पे खेले हैं नौ विकेट है, तो रिकॉर्ड अच्छा है। लेकिन लखनऊ की पहले बॉलिंग आती है तभी आप इनको ट्राई करेंगे, चाहे स्मॉल लीग में ट्राई करें चाहे ग्रैंड लीग में ट्राई करें, लेकिन पहले बॉलिंग में ट्राई करेंगे इनको। और उसके बाद यहां पर पहले अगर बैटिंग आती है तो डेरिल मिचेल को, सेकंड बैटिंग में डेरिल मिचेल को ग्रैंड लीग में ज्यादा टीमों में ट्राई करना, क्योंकि यहां पर क्या है जो चेन्नई की टीम है ना वो स्पिन अच्छा खेल जाएगी, तो अगर चेन्नई की तरफ से यहां पर कोई जल्दी आउट नहीं हुआ है ना तो डेरिल मिचेल की फिर बैटिंग आने के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। चलिए अब देखते हैं आज के मैच में आप लोगों को ग्रैंड लीग की टीम यहां पर कैसे बनानी है। उससे पहले आप लोगों को यहां पर बता दूं, पहले मैं आप लोगों को अपनी स्मॉल लीग की टीम दिखा देता हूं ताकि आप लोगों को यह पता चले कि आज के मैच में कौन कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको अपनी टीम में लेके ही चलना है। और आपको मैं एक चीज हमेशा से बताता हूं कि अगर आप यहां पर 600 मेंबर वाली मिनी जीएल खेल रहे हो, 1000 मेंबर वाली मिनी जीएल खेल रहे हो या फिर 2000 वाली मिनी जीएल खेल रहे हो, तो इन टीम्स के अंदर आप क्या करा करो कि जो भी आपकी स्मॉल लीग की टीम होती है ना, उसी स्मॉल लीग की टीम में जस्ट अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट कर दो तो आप लोगों की रैंक काफी अच्छी आ सकती है, क्योंकि इसमें आप किसी भी प्लेयर पे रिस्क लेते नहीं। जिन जिन खिलाड़ियों का रिकॉर्ड आपको अच्छा लगता है उन उन खिलाड़ियों को पिक करते हो और कैप्टन वाइस कैप्टन उन खिलाड़ियों को करते हो जिनका रिकॉर्ड सबसे ज्यादा अच्छा होता है, यही करते हो। बस इन्हीं टीम के अंदर प्लेयर आपको चेंज नहीं करने, कैप्टन वाइस कैप्टन को अगर रोटेट कर दो ना तो मिनी जीएल तो आप हंड्रेड परसेंट जीत जाओगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब आज के मैच में स्मॉल लीग की टीम क्या रहेगी, राहुल, पूरन, डिकॉक को लेके चलेंगे। बैटिंग सेक्शन में गायकवाड़, शिवम दुबे, रचिन रविंद्रा को पिक करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में जडेजा, स्टोइनिस को पिक करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में पथिराना, मुस्तफिजुर रहमान, रवि बिश्नोई को पिक करेंगे। तो अगर आज के मैच में आप मिनी जीएल खेल रहे हैं ना तो इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट करिए। जैसे मैंने यहां पर कैप्टनसी गायकवाड़ को दी है, वाइस कैप्टनसी राहुल को दी है। आप क्या कर सकते हैं कि कैप्टनसी जडेजा को दे दे, वाइस कैप्टनसी शिवम दुबे को दे दे। बस अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट कर देना तो आप यहां पर मिनी जीएल विन कर सकते हैं स्मॉल लीग की टीम से, यह चीज ध्यान रखिएगा। तो पहला जो ग्रैंड लीग का रूल है, जो आप सेफ टीम बनाए उसी सेफ टीम में बस कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट करें, आप लोगों की 10 में से एक मैच में मिनी जीएल लग जाएगी या जीएल भी लग जाएगी, ये चीज यहाँ पे ध्यान रख के चलिएगा। चलिए अब देख लेते हैं आज के मैच में आप लोगों को ग्रैंड लीग की टीम यहाँ पे कैसे बनानी है। देखिए आज के मैच में जो आप लोगों को मैं ग्रैंड लीग की टीम्स दिखाऊंगा ना, ये सारी की सारी चेन्नई के फेवर में रहेगी, क्योंकि मेरे हिसाब से चेन्नई आज का मैच जीत रही है तो चेन्नई के फेवर में आज के मैच में सारी ग्रैंड लीग की टीम रहेगी। आप इन्हीं टीम को ना लखनऊ के फेवर में भी बना सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब आपको पहली टीम दिखाता हूं कि आज के मैच में पहली टीम ग्रैंड लीग की आपको क्या बनानी है। देखो पहला पॉइंट जो है कि चेन्नई मान लो आज के मैच में पहले बैटिंग करने आ रही है। अब चेन्नई आज के मैच में पहले बैटिंग करती है, 160 का टारगेट देती है, 180 का या फिर 190 का, जितना भी टारगेट यहां पर चेन्नई देती है वो यहां पर ये चार बल्लेबाज मिलकर बनाते हैं, गायकवाड़, दुबे, रचिन रविंद्रा, डेरिल मिचेल, यानी कि जो स्पिन को अच्छा खेलते हैं उन चार बल्लेबाजों को मैंने पिक करा। मैंने यहां पर अजिंक्य रहाणे को नहीं लिया क्योंकि अजिंक्य रहाणे से बड़ी कमजोरी क्या है कि वो स्पिन के आगे स्ट्रगल करते हैं, इसलिए अजिंक्य रहाणे को मैंने नहीं लिया। मैंने यहां पर जडेजा साहब को भी रख लिया क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं कि जडेजा साहब की भी बैटिंग आएगी और 15-20 रन ये भी बना देंगे। तो ये जो पांच बल्लेबाज है ना, ये पांच बल्लेबाज मिलके यहां पर 160, 170, 180 के आसपास रन जो है चेन्नई के लिए बनाएंगे। अब यहां पर आती है चेन्नई बॉलिंग करने। जब चेन्नई बॉलिंग करने आती है ना, तो चेन्नई की तरफ से जो इनके मेन बॉलर है पथिराना, मुस्ताफिजुर रहमान, शार्दुल ठाकुर और जडेजा, ये जो चार बॉलर है ना, ये लखनऊ की नाक में कर देते हैं दम। लखनऊ को भैया टारगेट चेज नहीं करने देते। तो मैंने इन चारों को पिक करा क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं जितना भी टारगेट यहां पर चेन्नई की टीम लखनऊ को देगी ना, चेन्नई की टीम वो सारा टारगेट जो है यहां पर डिफेंड कर लेगी, लखनऊ वालों को बनाने नहीं देगी। इसलिए लखनऊ की तरफ से फिर सिर्फ मैंने दो बल्लेबाज पिक करे, राहुल और पूरन, जो मुझे लगता है स्पिन अच्छा खेलते हैं, उनको पिक करा। बाकी यहां पर मैंने और कोई बल्लेबाज जो है लखनऊ का पिक नहीं करा, क्योंकि स्टोइनस का आपको रिकॉर्ड मैंने स्मॉल लीग की वीडियो में दिखाया था, इस मैदान पे चेन्नई के आगे रिकॉर्ड खराब है, दीपक हुड्डा, बदोनी ये सब स्ट्रगल करेंगे, कुणाल पांड्या ये सब स्ट्रगल करेंगे, इसलिए मैंने पूरन और राहुल को रखा। हालांकि अगर आप इसी टीम में डिकॉक रखना चाहो रख सकते हो, जैसे आपको यहां पर अपनी टीम में रविंद्रा को छोड़ के डिकॉक रखना चाहो वो रख सकते हो। मतलब अपनी तरफ से अगर किसी को ऐड करना है डिकॉक को ऐड कर सकते हो और किसी को ऐड मत करना। अब यहां पर अगर आप देखोगे मैंने सिर्फ बिश्नोई को लिया है क्योंकि यहां पर मैं मान रहा हूं कि चेन्नई की विकेटें गिरेंगी, लेकिन चेन्नई की जो विकेटें गिरेंगे ना वो बॉलर कुछ ऐसे होंगे कि एक एक ही विकेट लेके जाएंगे, तो एक एक विकेट अगर लखनऊ के बॉलर्स को मिलेगी उतना ज्यादा मैच के ऊपर इंपैक्ट नहीं आएगा, इसलिए मैंने सिर्फ चेन्नई के बॉलर्स अपनी टीम में लिए जो मेरे हिसाब से बंडल्स में विकेट निकालेंगे, दो दो विकेट निकालेंगे, इसलिए मैंने चेन्नई के बॉलर्स दिए। बिश्नोई को मैंने इसलिए ले लिया क्योंकि बिश्नोई दो विकेट के आसपास निकाल जाएंगे लखनऊ से, इसलिए मैंने बिश्नोई साहब को पिक कर लिया। कैप्टन वाइस कैप्टन देखोगे दुबे साहब को मैंने कप्तान करा क्योंकि पहले बैटिंग के टाइम पे दुबे साहब अच्छा रहेंगे। वाइस कैप्टनसी मैंने पथिराना को दे दी, यॉर्कर डालेंगे यहां पर और जो है वहां पर दो से तीन विकेट निकाल लेंगे, इसलिए वाइस कैप्टनसी मैंने यहां पर पथिराना को दे दी। तो ये टीम हो गई चेन्नई के फेवर में। अगर चेन्नई पहले बैटिंग करती है उस केस में आप ये टीम बना सकते हो। अब ये जो टीम है ये भी चेन्नई के फेवर में है, ये भी चेन्नई के फेवर में ही टीम है। सीएसके के जो टॉप थ्री है ना, आज के मैच में सारा टारगेट चेस करके जाएंगे। सीएसके के टॉप थ्री कौन है भैया? ऋतुराज गायकवाड़, रचिन रविंद्रा और अजिंक्य रहाणे। ये तीन ना आज के मैच में सारा टारगेट चेस करेंगे। इस केस में लखनऊ आई पहले बैटिंग करने, लखनऊ ने टारगेट दिया मात्र 130 रन का, 140 भी बना सकती है, 150 भी बना सकती है, मतलब जितना भी टारगेट आज के मैच में लखनऊ की टीम बनाती है ना, वो ये तीन बल्लेबाज मिलकर चेज कर जाते हैं। अब ये तीन बल्लेबाज मिलकर चेज करेंगे तो इन्हीं में से किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे। कैप्टनसी मैंने गायकवाड़ को दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने यहां पर रचिन रविंद्रा को दे दी। अब मान के चलो कि अगर ये तीन बल्लेबाज मिलकर चेज कर रहे हैं तो एक ही विकेट गिरेगी चेन्नई की। अब उस एक विकेट के लिए मुझे लखनऊ के किसी बॉलर को परेशान करने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने अपनी टीम में जो है जडेजा साहब को पिक करा, मुस्तफिजुर रहमान को पिक करा, सॉरी मथीशा पथिराना, मुस्तफिजुर रहमान और शार्दुल ठाकुर। शार्दुल ठाकुर जो डिफरेंशियल खिलाड़ी है उनको ऐड करा। बैटिंग सेक्शन में मैंने सिर्फ यहां पर राहुल, डिकॉक, पूरन और स्टोइनस को पिक करा, क्योंकि यहां लखनऊ के बॉलर की तो जरूरत है नहीं और मुझे यहां पर चौथा बॉलर शिवम दुबे चाहिए नहीं, क्योंकि जब ये तीन मिलके सारा टारगेट चेज कर जाएंगे तो दुबे साहब की भी जरूरत नहीं है, डेरिल मिचेल साहब की भी जरूरत नहीं है, तो इसलिए मैंने यहां पर लखनऊ के चार बल्लेबाज ले लिए। तो ये टीम तब के लिए है जब चेन्नई चेज करने आएगी, तो ये टीम तब आपके लिए वर्क करेगी। इस टीम में कैप्टनसी गायकवाड़ को है, वाइस कैप्टनसी रचिन रविंद्रा को है। अब ये वाली टीम देखो, ये टीम है कि भैया आज के मैच में मान लो बैटिंग पिच का यूज किया जाता है, आज के मैच में बिल्कुल पाटा विकेट का यूज किया जाता है। पहली इनिंग में भी आपको 200 बनता हुआ दिखता है, दूसरी इनिंग में भी 200 बनता हुआ दिखता है, तो उस केस में टीम आपको क्या बनानी है वो बताता हूं। अब देखिए मान लो यहां पर चेन्नई पहले बैटिंग करे, लखनऊ बैटिंग करे, वो मैटर नहीं करेगा, लेकिन यहां पर दोनों ही इनिंग में 200 बन रहा है, उस केस की टीम है। चेन्नई आई पहले बैटिंग करने, गायकवाड़ और रचिन रविंद्रा ने अच्छा करा, फिर उसके बाद यहां पर सेम वही केस की यहां पर जो है अजिंक्य रहाणे जल्दी आउट हो गए, दुबे, मिचेल और यहां पर इन चारों ने अच्छी पारी खेल दी, तो इन चारों को पिक कर लिया। चेन्नई की तरफ से ये चार अच्छा करके जाएंगे, इनको पिक करा। फिर मैंने यहां पर लखनऊ की तरफ से राहुल, डिकॉक, पूरन, इन तीनों का रिकॉर्ड आप देखना चेन्नई के आगे बहुत अच्छा है। स्टोइनस का रिकॉर्ड हालांकि चेन्नई के आगे खराब है, तो आप इनकी जगह आयुष बदोनी को ऐड कर सकती हो। आयुष बदोनी का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, 101 का एवरेज है चेन्नई के आगे, चेन्नई के आगे 101 का एवरेज है बदोनी का, तो आप मार्कस स्टोइनिस की जगह बदोनी साहब को ले सकते हो। यहां मैंने बॉलर में सिर्फ पथिराना, मुस्तफिजुर रहमान, बिश्नोई को पिक करा। मैं मान के चल रहा हूं लखनऊ की तरफ से बिश्नोई दो विकेट निकालेंगे, चेन्नई की तरफ से मुस्तफिजुर दो विकेट निकालेंगे, पथिराना दो विकेट निकालेंगे, इनको मैंने पिक करा। बाकी जो बॉलर्स होंगे उनको एक एक ही विकेट मिलेगी, इसलिए मैंने इन तीन बॉलर्स को यहां पर ऐड कर लिया है। इस टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में दोनों ही टीम के बेस्ट बल्लेबाजों को दूंगा, क्योंकि यहां पर पहली इनिंग में भी 200 बन रहा है, दूसरी इनिंग में भी 200 बन रहा है, तो दोनों ही टीम के जो बेस्ट बल्लेबाज है उनको सीवीसी करेंगे। कैप्टनसी मैंने दे दी भैया ऋतुराज गायकवाड़ को, वाइस कैप्टनसी दे दी मैंने यहां पर लोकेश राहुल को। तो ये रहेगी आज के मैच में टीम। जब यहां पर दोनों ही इनिंग में 200-200 बनेंगे तब ये टीम वर्क करेगी, यानी कि बिल्कुल अगर बैटिंग पिच का यूज किया जाता है उस केस में आप इस टीम को यहां पर यूज कर सकते हो। अब यहां पर तीन टीम देखते हैं और ये जो तीन टीमें हैं ना ये बिल्कुल लॉजिकल टीम है और मेरे हिसाब से ये टीम वर्क कर सकती है। अब आपको पता है यहां पर टू पेस विकेट का भी यूज किया जाता है, मैंने आपको बताया था ना पिच रिपोर्ट में कि यहां पर टू पेस विकेट भी है। अगर टू पेस विकेट का यूज किया जाता है उस हिसाब से टीम क्या बनानी है। देखो अगर एवरेज स्कोरिंग वाला मैच होता है यानी कि 160 बनते हैं या फिर 150 बनते हैं, अगर ऐसा कुछ स्कोरिंग वाला मैच होता है उस केस में टीम क्या बनानी है। देखो उस केस में टीम क्या है कि मैंने सिर्फ वो बल्लेबाज पिक करे जो स्पिन अच्छा खेलते हैं, क्योंकि मैं मान के चलो टू पेस विकेट होगी तो मैं बॉलर ज्यादा लूंगा। तो बॉलर्स में मैंने पथिराना, रहमान, शार्दुल ठाकुर, यश ठाकुर और रवि बिश्नोई, यानी कि इन सबका रिकॉर्ड आपने देखा था हेड टू हेड और वेन्यू वाला स्मॉल लीग में दिखाया था, इन पांचों का रिकॉर्ड अच्छा है, पांचों को पिक करा। बल्लेबाज देखोगे मैंने दुबे को पिक करा जो स्पिन अच्छा खेलते हैं, गायकवाड़ को पिक करा, डैरिल मिचेल को, निकोलस पूरन को और राहुल को। आप देखोगे यहां रचिन रविंद्रा नहीं है टीम में। रचिन रविंद्रा को क्यों नहीं लिया? ऑफ स्टंप पे जब स्लोअर शॉर्ट पिच गेंदबाजी का कोई बॉलर यूज करता है ना, वो लेग में लपेटने के चक्कर में विकेट फेंक के जाते हैं, इसलिए मैंने रविंद्रा को नहीं लिया, तभी मैंने यश ठाकुर को ऐड करा। वो विकेट हो सकता है मोजीन खान भी ले जाए, बट यश ठाकुर को रखना क्यों है, ये बंदा डेथ में आ जाएगा बॉलिंग करने। यश ठाकुर दो ओवर डेथ में डालेगा, इसलिए मैंने यश ठाकुर को ऐड कर लिया। और यश ठाकुर के पास पेस भी अच्छी है, इसलिए यश ठाकुर को ऐड करा। ऑलराउंडर में मैंने जडेजा को पिक कर लिया। अब मैं यहां पर बोल रहा हूं कि स्कोरिंग तो यहां पर एवरेज होगी, लेकिन जड्डू आज के मैच में हिट हो रहे हैं। भैया जड्डू हिट क्यों हो रहे हैं? क्योंकि लखनऊ के बल्लेबाज जो है यहाँ पर स्पिन तो उतना अच्छा खेलते नहीं राहुल और पूरन के अलावा, इसलिए मैंने जड्डू को कर दी कप्तानी, वाइस कप्तानी दे दी भैया पथिराना को। यानी कि ये भी टीम चेन्नई के फेवर में है, लेकिन यहां पर जो स्कोरिंग होगी ना वो 150, 59 या 160 के आसपास होगी, यानी कि एक एवरेज स्कोरिंग वाला मैच होगा। उस केस में आपको ये टीम जो है तब बनानी है। यानी कि आज के मैच में अगर टू पेस विकेट का यूज किया जाता है ना, उस केस में टीम आप ये बना सकते हो। अब ये वाली जो टीम है ये ऐसी है कि सभी प्लेयर्स के जो हेड टू हेड रिकॉर्ड है ना वो बहुत बेहतर है। इवन आयुष बदोनी भी टीम में दिखेंगे, क्योंकि मैंने अभी बताया था ना आयुष बदोनी का चेन्नई के आगे एवरेज 101 का है, तो इसलिए बदोनी साहब को भी ले रखा है। अब देखो राहुल को पिक करा, डिकॉक को पिक करा, गायकवाड़, दुबे, बदोनी, जडेजा, पथिराना, मुस्तफिजुर रहमान, बिश्नोई, यश ठाकुर, शार्दुल ठाकुर, यानी कि इस टीम में सारे वो बल्लेबाज है जिनका सामने वाली टीम के सामने रिकॉर्ड अच्छा है। अब देखो यहां पर बदोनी जिनको कोई स्मॉल लीग में नहीं लाएगा उनको पिक कर रखा है, यश ठाकुर को लोग स्मॉल लीग में पिक नहीं करेंगे, इनको मैंने डिफरेंशियल खिलाड़ी में डाला था, शार्दुल ठाकुर मेरे डिफरेंशियल खिलाड़ी थे, इनको पिक करा। आप देखो दो मैंने डिफरेंशियल खिलाड़ी पिक कर लिए, एक मैंने खिलाड़ी वो पिक करा जिसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, लेकिन मैंने उनके बारे में बताया क्यों नहीं, क्योंकि जो लोग पूरी वीडियो देखते हैं उनको इस चीज का फायदा मिलना चाहिए। तो 101 का एवरेज है चेन्नई के आगे, इसलिए भैया बदोनी साहब को मैंने ले रखा है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जिनका मुझे रिकॉर्ड अच्छा लगा, राहुल साहब का रिकॉर्ड अच्छा है इस मैदान पे और वेन्यू पे, पथिराना दो विकेट इस मैदान पे, दो विकेट जो है यहां पर लखनऊ के आगे, इसलिए वाइस कैप्टनसी मैंने पथिराना को दी। इवन पथिराना जो है तीन विकेट के आसपास में निकाल सकते हैं, फॉर्म अच्छा है, इसलिए पथिराना को वाइस कैप्टनसी दे दी। अब ये वाली टीम है कि भैया रविंद्र प्लस जडेजा आज के मैच में हिट होंगे। आप कहोगे रविंद्र प्लस जडेजा, ये तो एक ही प्लेयर नहीं हुए, रचिन रविंद्रा और रविंद्र जडेजा दो अलग अलग प्लेयर आज के मैच में हिट होंगे। क्योंकि देखो रचिन रविंद्रा का सिंपल है कि बैटिंग ट्रैक के ऊपर ना रह रह के ये 60 से 70 रन की नॉक खेल देते हैं। और सबसे बड़ी चीज जो है यहां पर रचिन रविंद्रा के बारे में कि स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं। तो यहां पर जो पिचेस ड्रायर साइड पे रहती है ना, उन ट्रैक्स के ऊपर रचिन रविंद्रा अच्छा करेंगे, तो इनको कैप्टनसी दे दी। वाइस कैप्टनसी जडेजा को क्यों दी, अभी मैंने बताया कि लखनऊ की टीम स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेलती है। एक सिर्फ पूरन और राहुल एक ऐसे बल्लेबाज है जो स्पिन को अच्छा खेलते हैं, बाकी सभी बल्लेबाज स्पिन के आगे स्ट्रगल करते हैं, इसलिए मैंने जडेजा साहब को वाइस कप्तानी दी। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन तो मैंने यहां पर जो है रचिन रविंद्र और रविंद्र जडेजा को दे दी। लेकिन यहां पर क्या है मेन चीज कि यहां पर आप देखोगे मैंने बल्लेबाज कौन कौन लिए हैं, राहुल और पूरन जो स्पिन अच्छा खेलते हैं। मैं मान के चल रहा हूं कि डिकॉक ना यहां पर तेज गति से खेलेंगे और 30-35 रन स्टार्ट में बना देंगे और जल्दी विकेट फेंक देंगे, इसलिए मैंने डिकॉक को पिक कर लिया क्योंकि लखनऊ की तरफ से कोई तो बल्लेबाज होगा जो यहां पर रन बनाएगा, तो डिकॉक को पिक करा। दुबे साहब और डेरिल मिचेल को मैंने यहां पर जो है अपनी टीम में ऋतुराज गायकवाड़ को ड्रॉप करा। मैं मान के चल रहा हूं कि अगर शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिला ना, जल्दी विकेट फेंक जाएंगे, और यहां पर टू पेस विकेट पे ना तेज गेंदबाजों को शुरुआत में मूवमेंट मिलता है। सामने शमार जोसेफ है, यश ठाकुर है, मोहसिन खान है, शुरुआती में जब मूवमेंट मिलेगा तो ऋतुराज गायकवाड़ के स्ट्रगल करने के चांसेस बढ़ जाएंगे, इसलिए मैंने अपनी टीम में मुस्तफिजुर रहमान और यहाँ पे पथिराना, बिश्नोई और शार्दुल ठाकुर को पिक करा। शार्दुल ठाकुर आपको मेरी हर एक टीम में दिखेंगे क्योंकि शार्दुल ठाकुर आज डिफरेंशियल बन रहे हैं। कम से कम मेरी प्रिडिक्शन है दो विकेट शार्दुल ठाकुर लेके जाएंगे, इसलिए शार्दुल ठाकुर को मैंने पिक कर लिया है। तो ये है आज के मैच में ग्रैंड लीग की छह टीमें, जिसमें से ऑलमोस्ट छह की छह टीम भैया चेन्नई के फेवर में है, क्योंकि मेरे हिसाब से चेन्नई जीत रही है। अब सेम कॉम्बिनेशंस को आप अगर लखनऊ के फेवर में बनाते हो तो 12 टीमें आप लोगों की बन जाएंगी। बाकी जो स्मॉल लीग की टीम है उसी स्मॉल लीग की टीम में जस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट कर दो तो पांच से छह टीम वहां भी बन जाएंगे। तो आप कम से कम यहां पर ना 16 से 17 टीमें आराम से आज के मैच में बना सकते हो। बाकी दो तीन टीमें आप सिचुएशन के हिसाब से बनाना, टॉस के बाद जो सिचुएशन होगी उस अकॉर्डिंग थोड़ा सा रिस्क लेके टीम बनाना। तो 20 टीमें आप आराम से बना सकते हो। बस आप लोगों को एक बार स्मॉल लीग की वीडियो भी देखनी है, क्योंकि उस वीडियो में जब आपको रिकॉर्ड पता होंगे और ग्रैंड लीग की ये वाली वीडियो देखी होगी तो दोनों के जो यहां पर इंफॉर्मेशन होगी। दोनों को कंबाइंड करके आप बहुत अच्छी टीम यहां पर बना सकते हो, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। टेलीग्राम चैनल से अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। चैनल को अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।